लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइट को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए 40 सिरानदानी हस्पिटल वासी के आर्थोपेडिक डाक्टरों ने 17 महीने में 287 लोगों के घुटनों का सफल आउपरेशन कर उन्हें चलने लायक बना दिया है आज एक प्रेस कॉन्फरेंस में 40 सिरानदानी हस्पिटल के आर्थोपेडिक सर्जरी संचलक डाक्टर प्रमोध भोर यों फैसिलिटी डायरेक्टर नितिन कामरिया ने इसकी जानकारी साजा की उन्होंने कहा कि 40 सॉस्पिटल में CUBIS सर्जिकल रोबोर्ट सिस्टम से घुटनों का इलाज और सर्जरी की जाती है इस सत्याधुनिक तक्नीक से की गई सर्जरी से बुजुर्गों और युवाओं को कम समय में बहतरीन उप्चार मिल जाता है आईये सुनाते हैं उन्होंने और क्या कुछ कहा है अगाँ प्रण प्रण चान अंतर पेन पोस्त अपरेटिव रिकावरी एक उलाउकर होते है पेन कमी होते है तामोले रोबोटिक नीडिक्रेश्मेंट जी आमी तीन्चे केले ताचा मदे जी आवोड़ पेश्टला फायदा दालेला है आपश्टी प्रण अन्यूर प्रण पायदा नीडिकस интересно स्फायदि गया करते है अंतर पेश्टी प्रण चान पाया वाला था से भूष्टिपरमाने स्वहर्च पेश्टी रिकार्श सक केले लागण तोड़्या है तो जोएंट रिप्लेस्मेंट प्रोग्राम में लास्ट ही स्टार्ट किया था रोबोटेक जोएंट रिप्लेस्मेंट और इनीशली लोगों के काफी सारे मेच्स थे इन टरम्स ऑफ की कैसे एडवांटेज होगा और क्या बेनिफिट्स होंगे इसके तो हमने उन लोगों को एक्स्प्लेन किया और जैसे इसे केसे सम करते गए तो लोगों के सामने आते गए अभी एक्सेप्टेंस काफी जादा हा गया है टेक्नलोजी के लिए और तीन सो रिप काम किया अभी हमारे पास पैकेज़ेज भी हैं सारी कैटेगरीज के लिए तो एक्सेप्टेबलीटी ओवरॉल बढ़ रहा है इसके लिए लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिके